Modi जो है उन्होंने एक लाइन ले ली है और वो समझ लिया है कि यूक्रेन के ऊपर बात करनी है।
हमारा मानना है कि समस्याओं का समाधान शांतिपूर्ण तरीके से ही होना चाहिए। शांति और स्थिरता की जल्द से जल्द बहाली का हम पूरी तरह समर्थन करते हैं।
कोई भी लीडर दुनिया का जो कि फ्रेंडली कंट्री हो, अभी तक आपको उसने रशियन प्रेसिडेंट को ये नहीं कहा जो नरेंद्र Modi ने कहा। ये बड़ी that's an important development.
Lahore में दोस्तों इस वक्त क़यामत आ चुकी है,
मैं एक बात तो कहूँगा Modi जी के लिए, ही अंडरस्टैंड्स नुआंस, उनको समझ में आता है। जैसे कि अ, महीन काम जो होता है ना, जैसे कि सुनार करते हैं महीन काम, बिल्कुल महीन, वो उनको महीन काम बहुत समझ में आता है।
खासतौर पर वेस्टर्न ताकतों के सामने, America के सामने, America के सामने इस तरह से पोज करता है कि जैसे वो चीन के मुकाबले में एक बहुत बड़ा डेटरेंट है।
क्योंकि जो India है ना, India जैसी कंट्रियां उस कंट्री के साथ ताल्लुकात नहीं बनाती कि जो कंट्री गुलाम होती है या जिस कंट्री में कानून नहीं होता। India उस कंट्री के साथ ताल्लुकात बनाती है जिस कंट्री में कानून होता है और जिस कंट्री में इंसाफ होता है, जिस कंट्री में अवाम की हुक्मरानी होती है।
दोस्तों इस वक्त रशिया के एक शहर है कज़ान, वहाँ पे समझें कि there is a big global power play जिसको India के प्राइम मिनिस्टर जो हैं वो भी लीड कर रहे हैं, जिसको चाइनीज़ भी लीड कर रहे हैं, जिसको रशियन भी लीड कर रहे हैं। और इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट ये है कि प्राइम मिनिस्टर Modi की और प्रेसिडेंट Putin की मुलाकात हुई है और प्राइम मिनिस्टर Modi जो है उन्होंने एक लाइन ले ली है और वो समझ लिया है कि यूक्रेन के ऊपर बात करनी है और रशिया को ये कहना है कि यूक्रेन के अंदर जो चीज़ें हैं आप सीज़ फायर करें। सो India जो है वो मेजर इनिशिएटिव ले रहा है फॉर the cease fire और peaceful resolution of Russia Ukraine conflict. कोई भी लीडर दुनिया का जो कि फ्रेंडली कंट्री हो, अभी तक आपको उसने रशियन प्रेसिडेंट को ये नहीं कहा जो नरेंद्र Modi ने कहा। ये बड़ी that's an important development, do not undermine करें इसको। तो ये जो रशिया उसका जिक्र किया। अब क्वेश्चन ये है कि जिसे वो कहते हैं ना कि ब्रिक्स अब कहते हैं कि जी it's it has become a global icon बन गया, ठीक है। बहुत सारे जो मुल्क हैं वो कोई रशिया के पास जा रहा है, कोई चाइना के पास जा रहा है, कोई India के पास जा रहा है। और आपको पता है India और रशिया ओरिजिनल मेंबर्स हैं ब्रिक्स के, ठीक है जी। अब मुझे एक चीज़ की समझ नहीं आ रही कि अमेरिकन इस चीज़ पे परेशान होंगे, वेस्ट ये परेशान होगा, हम Putin को सैंक्शंस लगा के बैठे हैं, दुनिया को कह रहे हैं इससे कारोबार नहीं करना, सारी दुनिया जो है कोई रशिया को मिस नहीं करना चाहती, ठीक है जी। और प्राइम मिनिस्टर Modi ने फिर जफ्फी डाल दी है, फिर जफ्फी पाती है ना, और वो जो है वो ज़ाहिर बात है सारी की सारी जफ्फी जो है वो उसकी टेंशन हो रही है हर दुनिया के हर कैपिटल में कि नरेंद्र Modi जो है हमारा यार है लेकिन जफ्फियां Putin ਨੂੰ ਪਾਉਂਦਾ।
यार हमारा है, जफियां पुतिन को डालता है, ठीक है। और ये वो जफी है जो मोदी साहब आपको पता है डाल देते होते हैं। मोदी साहब इन चीज़ों के तो स्मार्ट गाय है ना, is a smart guy when it comes to body language create करना नरेंद्र मोदी को आती है। आप उसकी वो पॉलिटिक्स देखें, फॉर प्राइम मिनिस्टर मोदी एक चीज़ याद रखें, to be a third time prime minister for 1.4 billion people, that makes sense. It means the person has guts. उसके पास स्टोरी है, उस उसने लोगों की नब्ज पे हाथ रखा है। ये मैंने आपको पहले भी कहा था कि नरेंद्र मोदी का भारत की अवाम की नब्ज के ऊपर हाथ है। उसे पता है कि लोगों की नब्ज केन फड़क दी है और मैंने क्या करना है, और अगर वो नहीं तो वो अपनी मर्जी से नब्ज को फड़कवा लेते हैं, because ये अंडरस्टैंड कि क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। अब ये जो कुछ हो रहा है आप देखें ना, टर्की बैठ गया आके इंडिया के पास इस चीज़ का। अब टर्की आपको पता है नेटो का मेंबर है, वेस्ट के करीब है। इंडिया ऑलरेडी, इंडिया के बारे में बात हो रही है कि जनाब वो उसने ऐसे ही होना है, ठीक है ना जी। तो ये मैं तो जब इस सारी सिचुएशन को देखता हूँ और आज की ये जो पुतिन साहब की और उनकी मुलाकात है और पुतिन को ये कहना उनका कि जनाब आप करें आ, क्या नाम है, इस जंग को रोकें, that makes a case. सबसे इम्पोर्टेंट जो मुलाकात होनी है, ये जो पुतिन की तो मुलाकात जो हो रही है वो तो हो रही है, लेकिन जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये है कि पुतिन एंड मोदी साहब की मुलाकात से क्या निकलता है। एक तो रेजोल्यूशन हो गया ना जी, ठीक है जी कि हम आपसे बात करना चाहते हैं, ज़्यादातर बायलैटरल बात होगी, ठीक है। और बायलैटरल बात में भी ज़ाहिर बात है वो जिसे कहेंगे ना कि एक आ, एक एक क्या एजेंडा है जो डिस्कस करना चाहते हैं। मोदी साहब जो है वो लार्जली ये समझते हैं कि आपको पता है दो दिन पहले जयशंकर साहब ने एक स्टेटमेंट जारी की, क्या बोला मोदी जयशंकर साहब ने एक स्टेटमेंट जारी की, उसने कहा कि पिछले सत्तर सालों में when waste was arming, Pakistan को वेपन दे रहा था तो हमारे साथ सिर्फ आके रशियंस खड़े हुए थे और कोई बंदा नहीं खड़ा हुआ था, रशियंस खड़े हुए थे, ठीक है ना जी। और वो आके ठीक है जी, उन्होंने वो हमें इंगेज किया और और हमें वेपन्स उन्होंने दिए, उन्होंने हमें वेपन्स दिए हैं और किसी ने हमें वेपन्स नहीं दिए। सो इंडिया तो रशिया से पीछे नहीं हटने वाला, ये जो करना है वेस्ट नहीं करना है। बड़ी देखिए इंडिया की आज इकॉनमी अच्छी ना ना होती, इंडिया एक आज कंज्यूमर मार्केट ना होती, तो उन्होंने इंडिया को ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਚਨੇ ਚਬਾ ਦੇਣੇ ਸਨ। इसका एक लफ्ज़ और पहले लगता है वो मैं नहीं लगाऊंगा, अच्छा नहीं लगता इन डिसेंट कन्वर्सेशन, बट उन्होंने चने चबवा देने थे, ठीक है जी। क्यों अब लेकिन इंडिया की इकॉनमी इतनी बेहतर है, वो कह रहा है भाईजान मैं तो यार दो हज़ार अठाई उनती की गल है, मैं तो ਤੁਹਾਡੇ बराबर आ जाना, हमने तो आपको पीछे छोड़ देना, हमने तो आपको पीछे छोड़ देना है, आप बहुत पीछे रह जाएंगे हमसे। असल चीज़ ये है कि आज की इस पुतिन साहब की और मोदी साहब की जो मुलाकात है उसमें पता चलेगा कि मोदी साहब जो है वो क्या प्रपोजल रखते हैं, ठीक है ना जी।
एक चीज़ तो समझ आ गई कि हम कॉन्फ्लिक्ट देखें, नरेंद्र Modi जो है अभी तक की जो चीज़ें सामने बाहर आ रही हैं ना, उसमें ये रशिया यूक्रेन की कॉन्फ्लिक्ट की बात है। It means Narendra Modi जफ्फी डाल के तो जो बात कर रहे हैं वो अमन की कर रहे हैं, वो वेस्ट को पैगाम दे रहे हैं कि मैं देखो जफ्फी पा रहा ਇਹਦੇ ਨਾਲ, ਪਰ ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਅਮਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਬੰਦੇ ਨਾਲ, ਮੈਂ ਇਸ ਬੰਦੇ ਨਾਲ ਅਮਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੈ। ठीक है जी। So is talking about diplomacy कि जी डिप्लोमेसी जो है वो ही हम करेंगे और कुछ नहीं करेंगे। सो बिग एक जिसे कहते हैं ना, इट्स अ पीस मैसेज। किसका पीस मैसेज है? जब प्राइम मिनिस्टर Modi गए थे वहाँ पे जुलाई में, तो आपको याद होगा उस जुलाई की मीटिंग में जो चीज़ डिस्कशन हुई थी उसमें क्या हुआ था। जुलाई की चीज़ में यही डिस्कशन हुई थी और यही बात हुई थी, यही डिस्कशन हुई थी और यही बात हुई थी और यही चीज़ की गई थी कि सबसे पहले जो, अ, जिसे वो कहते हैं ना इंडियंस ने पैगाम लेके गए थे वो सीज़ फायर का, अमन का, इन चीज़ों का, ठीक है। एंड then आपको याद है कि फिर इंडिया ने इसकी कोशिशें भी की, फिर इंडिया ने प्रेसिडेंट बाइडन को कॉल की, प्रेसिडेंट बाइडन ने फिर इंगेज किया इंडिया को मज़ीद इसके ऊपर, लेकिन कोई कंक्लूजन नहीं निकला। उसके बाद फॉलो अप मीटिंग्स नहीं हुई। उसकी वजह यह है कि रशिया को जंग सूट करती है।
तो I hope दोस्तों आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। और जैसा कि इस वीडियो के अंदर आपने Pakistani media का रिएक्शन देखा है, जिस टॉपिक को लेकर चर्चा की जा रही है वो आपको पता ही है कि ब्रिक्स समिट रशिया के कजान शहर के अंदर हो रहा है और वहाँ पर प्राइम मिनिस्टर Modi जी पहुँचे हैं। प्रेसिडेंट Putin और प्राइम मिनिस्टर Modi जी की जो मुलाकात हुई वहाँ पर जो है ना प्राइम मिनिस्टर Modi जी ने जो रशिया और यूक्रेन की जो जंग हो रही उसको लेकर वहाँ पर उनके सामने बात की है। अ, प्रेसिडेंट Putin के सामने उन्होंने शांति बहाली को लेकर बात की और यही बात Pakistan का मीडिया कर रहा है कि कोई भी वर्ल्ड लीडर हो, चाहे रशिया के साथ कितने भी अच्छे संबंध हो, लेकिन जो prime minister Modi ji Russian president Putin के सामने बैठकर जो बात उनको बोल सकते हैं वो किसी दूसरे अन्य मुल्क में जो है ना हिम्मत नहीं है कि वो प्रेसिडेंट Putin के सामने बैठकर जो है ना, अ, जो यूक्रेन के साथ जो जंग छेड़ी हुई है उसको लेकर बातचीत कर सके। इसके अलावा भी प्राइम मिनिस्टर Modi जी ने शांति बहाली को लेकर और हर संभव मदद को लेकर जो है ना बातचीत की है। और इसी के ऊपर आपने Pakistani media का जो रिएक्शन है वो आपने देखा है। होप कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको कुछ कहना है तो कमेंट करके ज़रूर बताना। हम मिलेंगे अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।